हेलो फ्रेंड्स, बारिश का मौसम हो, बारिश के मौसम में कुछ चटपटा सा ना बनाया जाए तो ये हो नहीं सकता, क्योंकि जब बारिश होती है ना तो लगता है कि आज तो घर में कुछ चटपटा सा बनना ही चाहिए। तो चलिएगा, मैंने देखा कि मेरे टोकरी में एक ही आलू पड़ा है तो मैंने आलू को छील लिया और धो लिया। धो लेने के बाद में इसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करिएगा, ज़्यादा बारीक नहीं करिएगा। तो बस इस तरीके से मैंने एक आलू को ग्रेट कर लिया। देखिएगा इस तरीके आप देख सकते हैं कितने मोटे इसके छल्ले निकले हुए हैं। ज़्यादा मोटी भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतले भी नहीं होने चाहिए। अब क्या करेंगे, इनको हम अच्छे से एक से दो पानी से बढ़िया से धुलाई कर लेंगे ताकि इनके अंदर जो भी स्टार्च होता है ना वो निकल जाएगा। जब बढ़िया से धुलाई करने के बाद में क्या करेंगे, एक छलनी में डाल के इनको हम पानी इनका निचोड़ लेंगे। जब पानी इनका अच्छे से निचोड़ जाए तो उसके बाद में हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने दो प्याज को कट किया हुआ लंबाई में, और लंबाई में कट करने के बाद उन्हें भी आलू के साथ में मिला दिया। एक हरी मिर्ची डाल दी है और हरा धनिया डाल दिया। थोड़ा सा नमक डाल देंगे हम यहाँ पे और डाल देंगे हम यहाँ पे मैदा। मैदा मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच लिया हुआ है, यानी कि जो अपनी टेबल स्पून होती है ना वो वाली, और तीन ही चम्मच मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है। और उसके बाद में डाल दिया थोड़ी सी काली मिर्ची पाउडर। सभी चीज़ों को डालने के बाद में हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और याद रखिएगा पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि जो हमने आलू धो के रखे होते हैं उसमें थोड़ी सी नमी भी रहती है। अगर पानी डाल देंगे तो ये गीले हो जाएँगे और ये बंधेंगे नहीं। तो बस ये देखिए सारी चीज़ें अब अच्छे से मिलाएँगे तो इनकी बाइंडिंग भी अच्छी तरह से हो जाएगी। और हाथ से इनको दबाते हुए, हल्के हल्के से इनको दबाते हुए गोल गोल करते हुए हम इन्हें गरम गरम तेल में डालेंगे। तेल को बढ़िया से पहले से ही गर्म कर लें और थोड़ी देर बाद ही इन्हें चलाएँगे। एकदम से हमें इन्हें बिल्कुल भी नहीं चलाना है। एकदम से चलाएँगे ना तो ये टूट जाएँगे, क्योंकि ये थोड़े से सॉफ्ट हैं। उसके हिसाब से हमें जब एक तरफ से अच्छे से सिक जाएँगे तभी हम इनको पलटेंगे। और कुछ ही टाइम में सिक के ये तैयार हो जाते हैं। आप देख सकते हैं इन्हें ज़्यादा हमें बिल्कुल भी नहीं जलाना है, हल्का सा गोल्डन कलर होने तक ही हमें इन्हें पका लेना है। तो बस सारे मेरे जो पकौड़े थे पक्के हो चुके हैं तैयार। तो बस इन्हें रख देते हैं साइड में। फिर से कढ़ाई चढ़ा दी तो उसमें एक चम्मच मैंने डाल दिया तेल और बारीक कटा हुआ डालेंगे लहसुन और एक डालेंगे प्याज। इन्हें बिल्कुल भी ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं करना, हल्का सा इन्हें सॉफ्ट होने तक पका लेना। फिर लिया है मैंने यहाँ पे शिमला मिर्ची, पत्ता गोभी, टमाटर, जो सब्जियाँ आपके पास हो वो उसमें आप डाल सकते हैं। और सब्जियाँ बढ़िया से पक जाएँ इसलिए इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हम नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला हुआ था, इसी हिसाब से हमें नमक डाल देना। फिर यहाँ पे मैंने लाल मिर्ची का जो चटनी बना कर रखी हुई थी वो ली हुई है, टमाटर सॉस लिया हुआ दो चम्मच। अच्छे से करेंगे मिक्स, जब बढ़िया से मिक्स हो जाएगा अच्छे से सब्जी हमारी पक गई है। और आप देखिएगा थोड़ी सी हमारी जो सब्जी की चटनी है ना गाढ़ी सी है, तो मैं यहाँ पे तीन से चार चम्मच जो छोटी चम्मच होती है ना बस वही भर के पानी डाल दे रही हूँ। और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसके घोल बना लिया है, इसे भी डाल देंगे। इसे डालने से क्या होगा ना, इसमें जो हमने पानी डाला हो इधर उधर नहीं भागेगा, बढ़िया से एक गाढ़ेपन पे आ जाएगा। उसके बाद में मैंने जो पकौड़े तल के रखे हुए थे वो डाल दिए। पकौड़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर फिर भी आपको लग रहा है कि ये सूखा सूखा सा, तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। विनेगर या नींबू का रस इसमें डाल दीजिएगा, इससे कि बढ़िया से खट्टापन आ जाए। और देखिएगा कितने रसीले से हमारे ये बनके हो चुके हैं तैयार।
ये मंचूरियन है जो कि घर में मैंने आलू और प्याज से बनाए हुए हैं। बारिश के मौसम में बनाएँगे तो आपको बहुत पसंद आएँगे, बच्चों को क्या बड़ों को भी पसंद आएँगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मैं रोज़ इसी तरह नए नए आपके लिए रेसिपी लाती रहूँगी। और आपको मेरा वीडियो ज़्यादा अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे शेयर भी करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी नए नए वीडियो का आनंद उठा सकें। और चलिएगा इसको टेस्ट करके भी बताती हूँ कि कैसा बना है। तो वाह, बहुत अच्छा बना। सो।